सब्सक्राइब तो यूट्यूब चानल और प्रेस्ट बेल आइकन टिकेट लेटिस अपडेट्स नमस्कार मेरा नाम पिंटु शिंग्यादो है और आप देखना सुरू कर चुके हैं नियूस लाइब दोस्तो उत्तरपदेश की बांदा जेल में बन पाखुपली माफिया मुखतार अंसारी अंदेनों अपने बेटे और पहुष से बात करने के लिए तड़प रहे हैं इसी को लेकर बेडियो कांफरेंसिंग के माध्यम से सुनवाई के दवरान मुखतार अंसारी ने कोट में गुहार लगाई है और उनकी इलेक्टोनिक्स इंस्ट्रुमेंट्स के माध्यम से अलग अलग जेल में बन बेटे और पहुष से बात कराई जाए उसने कहा है कि जब से दोनों जेल में बंध हैं उन तीनों की आपस में बाचीत या मुलकात नहीं हो सकी है वह काफी परिशान है इसलिए बाचीत की बिवस्था करवा दीजिये मुक्तारंसारी ने बताया कि जेल में AD ने भी छापे मारी की है वह सुनवाई कर रहा है जजने मामले में सुनवाई के लिए 22 जून की अगली तारिख को तै किया है दरसल मुक्तारंसारी फर्जी एम्बूलेंस मामले में वीडियो कांफरेंचिंग की माद्यम से सरकार बनाम अलकार राई की पेशी SGM 19 MPMA कोर्ट में हुई है सुनवाई के दोरान मुखतार अनसारी ने कोर्ट में प्रातना पत्र दिया था प्रातना पत्र के माध्यम से मुखतार अनसारी ने कोर्ट से कुहार लगाई उसकी बात कराई जाये, कोई बात करें तो ED की छापे मारी से भी मुक्तार अंसारी लगातार परिशान है, इसके लावा बादा जेल में आज पुलिस ने CRPC की धारा 161 के तहद मुक्तार अंसारी का बयान दर्ज किया गया, या बयान उस मामले में दर्ज हुआ जिसमें DM और SP जेल में छापे मारी के दोरान, मुक्तार अंसारी के पास से समान जब्त किया और मुकदमा दर्ज कराया गया था, मुक्तार अंसारी ने बताया कि जेल में ED भी आई थी और उसने भी जाज की है, दिने छापे मारी के साथ मुक्तार अंसारी से पोस्ताश की है, मुक्तार अं के वकील और अर्धिट शिंक्षुमन ने बताया कि अब इस मामले में 22 उनकी तारीक आरोपों को बिच्रित करने के लिए तैक की गई है तो बड़ा प्डेट था मुक्तार अंसारी को जिस तरीके से लगातार सजा हो रही है तो मुक्तार अंसारी अपने बहु और पेटे से ब पटा भी रहा है बाकि इस पर आए अपनी कमेंट बॉक्स में घंद बाद